नमस्ते सभी को, आज मैं राधा कृष्ण के बारे में बात करने जा रहा हूँ. राधा कृष्ण का रिष्टा दुनिया में प्यार का सबसे अनमोल और महांतम रिष्टा है. ये दो प्रेमी दुनिया की सबसे प्यारी प्रेम कहानी है. इस प्रेम कहानी के बारे में बात करना तो आसन है, लेकिन इसकी सची समझ कतहिन है. राधा और कृष्ण के प्यार में सिर्फ प्रेम ही नहीं था, बाल की समर्पित भक्ती भी थी. राधा कृष्ण की जोड़ी की कहानी भक्ती और प्रेम की कहानी है. कृष्ण भक्ति के देवता और राधा कृष्ण का रिष्टा भक्ति से जुड़ा था कृष्ण अपने प्रेमी राधा के लिए सारी दुनिया को भूल जाते हैं उनके प्यार की मिसाल दुनिया भर में दी जाती है राधा क्रिश्न की जोड़ी इतनी सुन्दर है कि हम उस सुन्दर को शब्दों में बयान नहीं कर सकते हैं राधा क्रिश्न की जोड़ी का पैगाम है कि प्यार में सब कुछ हो सकता है उनकी कहानी से हमें ये सिक्ष मिलता है कि प्यार की शक्ती बहुत बढ़ी होती है अगर हम अपने दिल से किसी को प्यार करते हैं, तो हम दुनिया की हर मुश्किल से सामना कर सकते हैं राधा कृष्ण की जोडी का पैगाम है कि हमें अपने जीवन में प्रेम और भक्ती को शामिल करना चाहिए हम अपने जीवन में राधा क्रिशन की तरह प्यार से और भक्ती से सभी के साथ रहना चाहिए मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के इस संदर्ब में मैंने आपको राधा क्रिशन की कहानी के बारे में कुछ नया सिखाया होगा राधा क्रिश्न की कहानी हमेशा से ही हम सभी को प्रेरना करती रही है हम सभी को राधा क्रिश्न की जोड़ी को अपने जीवन में शामिल करने की कोशिश करनी चाहिए